नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel soil science world में। दोस्तों, आज सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ के द्वारा एक इन्फॉर्मेशन ब्राउज़र जारी किया गया है। दोस्तों, इसमें Uttar Pradesh combined agriculture and technology entrance test 2021 के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आपके एग्जाम की डेट क्या रहेगी, आपको अप्लाई कैसे करना है और एग्जाम की फ़ीस क्या रहेगी। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। दोस्तों, आप यहां पर देख सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट डेट दी गई है। दोस्तों, जो आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं वो 28 फरवरी से लेकर 15 अप्रैल तक एप्लीकेशन फॉर्म की डेट है दोस्तों। और दोस्तों, आपके फीस जमा कराने की लास्ट डेट 16 अप्रैल दी गई है। आगे हम बात करेंगे दोस्तों, जो आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है वो आपका 1 जून को एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएगा और आपको एग्जाम की डेट 16 जून व 17 जून दी गई है दोस्तों। और जो आपका रिजल्ट रहेगा वो 30 जून को घोषित हो जाएगा। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपको काउंसलिंग की डेट दी गई है कि डिफरेंट प्रोग्राम के लिए M.Sc, B.Sc और पीएचडी के लिए। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो जो स्टूडेंट B.Sc, M.Sc और पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए क्वालिफिकेशन दी गई है। तो दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, B.Sc, M.Sc और पीएचडी के लिए यूनिवर्सिटी वाइज सीट दी गई है, इस यूनिवर्सिटी में कितनी सीट अवेलेबल है दोस्तों। दोस्तों, आगे हम बात करेंगे कि आपको अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ स्टेप दिए गए हैं अप्लाई करने के। सबसे पहले आपको ये ब्राउज़र डाउनलोड करना है, फिर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको लॉगिन कर कर अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, आपकी क्वालिफि क्वालिफिकेशन डिटेल और आपके डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। और दोस्तों, अगले स्टेप में आपको फ़ीस पेमेंट करनी है और आगे आपको एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करना है। और यार दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो जो एग्ज़ाम सेंटर दिए गए हैं, अयोध्या, बांदा, वाराणसी, लखनऊ, कानपुर, आगरा, बरेली और मेरठ। और दोस्तों, जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं, यहाँ पर जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए बारह सौ पचास रुपये और एसटी और एससी कैंडिडेट के लिए एक हज़ार पचास रुपये फ़ीस रहेगी दोस्तों। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो आपको एग्ज़ाम की डेट और उसका टाइम दे रखा है कि आपको एग्ज़ाम कब होगा। तो दोस्तों, जो जो स्टूडेंट अंडर ग्रेजुएट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका एग्ज़ाम 16 जून को होगा, सुबह 9 बजे से लेकर 12 बजे तक। और दोस्तों, जो M.Sc के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका एग्ज़ाम 17 जून को 9 बजे से 12 बजे तक, और जो पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका 17 जून को 9 बजे से लेकर 11 बजे तक रहेगा दोस्तों। और जो एमबीए के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका 17 जून को 3 बजे से लेकर 5 बजे तक एग्ज़ाम रहेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कि आपका इवेल्यूशन कैसे होगा। आपको एक राइट आंसर के लिए तीन मार्क्स और आपको एक नेगेटिव आंसर के लिए एक मार्क्स दिया जाएगा। और दोस्तों, जो मिनिमम कट ऑफ रहेगी जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए मिनिमम 20 परसेंट मार्क्स और एसटी और एससी के लिए मिनिमम 10 परसेंट मार्क्स लाने जरूरी रहेंगे। और दोस्तों, आप देख सकते हो जो आपका रिजल्ट रहेगा वो W W dot U P C A T E T admission dot O R G पर आपको घोषित कर दिया जाएगा दोस्तों।
दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपको आगे ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रोसेस दी गई है कि आपको काउंसलिंग कैसे करनी है। दोस्तों, आगे हम बात करेंगे दोस्तों, ये आपका फीस स्ट्रक्चर दिया गया है दोस्तों, तो सभी स्टूडेंट इसे नोट कर लीजिएगा कि B S C, M S C और पीएचडी की फ़ीस कितनी है दोस्तों। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you दोस्तों।